नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। आई होप आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अगर आपके एग्जाम्स होंगे अपकमिंग तो तभी ये वीडियो देख रहे हैं तो अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे, ठीक है। पढ़ाई करना बहुत ज़रूरी है भाई साहब, ठीक है। उसके बाद नौकरी करना बहुत ज़रूरी है, पैसे कमाना बहुत ज़रूरी है, तो इस वजह पढ़ते रहें। आ, कुछ लोग परेशान रहते हैं कि CHSL का मेंस पहली बार हो रहा है, जैसे cgl का मेंस इस बार नए पैटर्न पे पहली बार हुआ था तो पैटर्न थोड़ा अलग था, ठीक है, और इस वजह से घबराए हुए थे कि कैसे प्रश्न आएंगे, ठीक है। तो आ, ये जो वीडियो है इसमें हम ट्वेंटी क्वेश्चंस करने वाले हैं और जो डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे गए हैं ssc के ही, वो क्वेश्चंस को कंपाइल करा है। और जैसे मैं मेन cgl main से पहले मैं बताता आ रहा था कि भैया वही लेवल रहेगा, वही लेवल रहेगा प्रीवियस ईयर वाला, तो ये जो बीस प्रश्न है ये आप मान के मान सकते हैं कि आपका एक्चुअल एग्जाम लेवल इससे हाई नहीं जाएगा, इसी लेवल का रहेगा, ठीक है। आप मान लो एग्जाम पेपर सॉल्व करो तो जरूर देखें, वीडियो पसंद आए लाइक करें, पीडीएफ टेलीग्राम पे जाके सेट सर्च कर लेना फाइल सेक्शन में, उधर आपको बहुत सारे सेट्स मिल जाएंगे, तो वहां से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर लेना।
अलजेब्रा का प्रश्न, और ये सारे प्रश्न SSC, CGL, CHSL, CPO इन सब में पूछे गए प्रश्न हैं, ठीक है। कोई cgl का होगा, कोई CHSL का होगा। देखिएगा, कहा गया x to the power eight minus one four four two x power four plus one is equal to zero, तो आपसे x minus one by x की वैल्यू पूछी गई। आप देखिए अगर तो यहाँ पे लिखा हुआ है x power eight plus one is equal to one four four two x to the power four. अगर मैं एक्स पावर फोर से दोनों साइड में डिवाइड कर दूँ तो यहाँ पे मिल जाएगा x power four plus one upon x power four is equal to one four four two, right. अब आप कह सकते हैं कि अगर x power four plus one upon x power four पता हो तो यहाँ से x square plus one upon x square कितना हो जाएगा। आप कहेंगे x square plus one upon x square निकालना बड़ा आसान हो जाता है। अगर x power four plus one upon x power four पता हो तो x square plus one upon x square बराबर हो जाता है अंडर रूट में जो दिया गया हो x power four plus one upon x power four की वैल्यू यानी चौदह सौ बयालीस, और इसमें ऐड कर देते हैं दो, यानी ये आपका हो गया अंडर रूट में चौदह सौ चौवालीस, चौदह सौ चौवालीस। आपको पता होगा कि चौदह सौ चौवालीस पैंतीस के स्क्वायर यानी बारह सौ पच्चीस से बड़ा है और चालीस के स्क्वायर यानी कि सोलह सौ से कम है, ठीक है। यानी आपका जो भी इसकी वैल्यू होगी वो पैंतीस से तो बड़ी होगी लेकिन चालीस से छोटी होगी। और आपको पता है स्क्वायर में अगर यूनिट डिजिट चार आए तो या तो फिर वो दो होना चाहिए या तो फिर आठ होना चाहिए। यानी पैंतीस से चालीस के बीच में कोई ऐसी संख्या बताओ जिसका अंतिम दो हो, तो पैंतीस से चालीस के बीच में कोई ऐसी संख्या आती नहीं जिसका इकाई अंक दो हो, तो आपको अड़तीस लेना पड़ेगा, यानी आपका आंसर हो गया अड़तीस। आप रूट अगर याद है तो बहुत अच्छी बात है। यानी x square plus one upon x square अड़तीस है, तो यहाँ से x minus one by x बराबर हो जाएगा। आपको पता होगा x square plus one upon x square अगर अड़तीस हो तो x minus one by x की वैल्यू हो जाती है अंडर रूट में अड़तीस माइनस दो यानी कि छत्तीस, और छत्तीस का वर्गमूल हो जाएगा छः। पॉजिटिव ही प्रीफर करिएगा, अगर प्लस माइनस है तो वही आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया ये sum of five thousand is divided into two parts such that the simple interest on the first first part of four and one by five years at six two by three percent per annum is double the simple interest on the second part of two three by four years at four percent per annum. What is the difference between the two parts? आपको डिफरेंस निकालना, ध्यान से देखिएगा। हम मान लेते हैं पहला पार्ट ए है मेरे भाई और दूसरा पार्ट बी है, राइट। कहा गया पहले पार्ट पे यानी ए पे चार सही एक बटे पाँच यानी पाँच चौको बीस एक इक्कीस बटे पाँच वर्ष का दर क्या दी गई है, तीन छः अट्ठारह दो बीस बटे तीन प्रतिशत की दर से जो ब्याज है सिंपल इंटरेस्ट है वो दो गुना है किसका, दूसरे पार्ट पे दो सही तीन बटे चार यानी चार दूनी आठ तीन ग्यारह बटे चार वर्ष का, ठीक है, ग्यारह बटे चार वर्ष का चार परसेंट की दर से साधारण ब्याज के एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो मतलब सौ सौ कट गया, चार से चार कट गया, ठीक है, पाँच से ये काटेंगे चार हो जाएगा, ठीक है, यानी आपका बचा इक्कीस गुणे चार चौरासी ए बराबर दो गुणे ग्यारह, दो गुणे ये चौरासी बचा, चौरासी बटे तीन, सॉरी ये तीन भी बच रहा है तो तीन का इधर गुणा हो जाएगा बराबर छाछठ बी, चौरासी ए बराबर छाछठ बी, या आप काट सकते हैं तो ये आपका हो जाएगा छः से काटेंगे ये चौदह ए बराबर ग्यारह बी, ठीक है, चौदह ए बराबर ग्यारह बी, या हम कह सकते हैं ए अनुपात बी बराबर हो गया ग्यारह अनुपात चौदह, ए अनुपात बी बराबर हो गया ग्यारह अनुपात चौदह, यानी अगर पहला हिस्सा ग्यारह है तो दूसरा हिस्सा चौदह होगा। इन दोनों को जोड़ें तो दोनों हिस्सा ए प्लस बी मिलके पच्चीस बनेगा और पच्चीस बराबर पाँच हज़ार दिया गया, यानी एक अनुपात बराबर हो जाएगा पच्चीस बराबर पाँच हज़ार तो एक अनुपात दो सौ। आपसे पूछा क्या गया था, इनका अंतर यानी ग्यारह और चौदह का अंतर कितना हो जाएगा तीन, तो एक बराबर दो सौ है तो तीन बराबर छः सौ, यानी कि डिफरेंस कितना आ गया छः सौ रुपये का। तो आपका करेक्ट आंसर थर्ड ऑप्शन हो गया, राइट। ये प्रश्न देखिएगा पिरामिड का है, कहा the volume of a right pyramid is 45 root three centimetre cube and its base is an equilateral triangle beside six centimetre, what is the height of the pyramid. ध्यान से देखिएगा, आपको पिरामिड की हाइट निकालें। आपको पता होगा पिरामिड के लिए वॉल्यूम होता है one by three into area of base, अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो root three by four into side square, side कितनी दी गई छः यानी छत्तीस, और गुणे हाइट यानी one by three into area of base into height होता है इसका आयतन, आयतन कितना हो जाएगा पैंतालीस रूट थ्री तीन, समझ रहे हो, यानी ये रूट तीन रूट तीन कट गया, चार नवा छत्तीस नौ पच्चीस पैंतालीस, यानी एच बराबर हो गया पाँच गुणे तीन यानी कि पंद्रह सेंटीमीटर। सेंटीमीटर में सारी चीज़ें दी गई हैं तो हाइट भी सेंटीमीटर में आ जाएगी, ठीक है। तो आपको यहाँ से क्या याद रखना है कि पिरामिड का वॉल्यूम क्या होता है one by three into area of base into pyramid की हाइट, राइट। ये क्या होता है वॉल्यूम ऑफ पिरामिड। कहा गया the ratio of volumes of two cylinders is X is to Y and ratio of their diameters is A is to B, what is the ratio of their heights. आपको पता होना चाहिए कि जो डायमीटर का रेशियो होगा वही रेडियस का रेशियो होता है। अब आप वॉल्यूम का रेशियो निकालने जो यानी V one by V two आपको दिया गया ए बाई बी, यानी पहले का वॉल्यूम ए है, सॉरी पहले का वॉल्यूम एक्स है, दूसरे का वॉल्यूम वाई है, ये बराबर हो जाएगा पहले का volume pi R one square H one, दूसरे का pi R two square H two, यानी कि पाई पाई कट गया तो ये हो गया R one square H one upon R two square H two.
आपको पता है कि अगर डायमीटर का रेशियो ए इज टू बी है तो उनके रेडियस का रेशियो भी ए इज टू बी हो जाएगा, यानी ये दिया गया X by Y is equal to R one by R two का होल स्क्वायर, यानी A square by B square, ये तो हो जाएगा A square by B square into H one by H two. आपको निकालना क्या है, इनके हाइट्स यानी H one is to H two निकालना है, यानी यहाँ से H one by H two बराबर हो जाएगा B square X upon A square Y, B square X upon A square Y. आपका अनुपात कितना हो गया, B square X upon A square Y, यानी आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो गया। अगला कॉन्सेप्ट देखिएगा, कहा गया if each interior angle of a regular polygon is one two eight four by seven then what is the sum of the number of its diagonals and number of its sides. देखो सबसे पहले जानो कि रेगुलर पॉलीगॉन के लिए इंटीरियर एंगल कितना होता है, तो आप कहेंगे N minus two by N into one eighty degree, ये होता है इंटीरियर एंगल। और अगर एक्सटीरियर एंगल की बात करें तो थ्री सिक्सटी बाई एन होता है, थ्री सिक्सटी बाई एन होता है, ठीक है। अच्छा, अब आप एक चीज़ और देख लेना, आप अगर मैं बात करूं कि रेगुलर पॉलीगॉन के लिए नंबर ऑफ डायगोनल्स कितने होते हैं, तो ये होता है N into N minus three by two, number of diagonals होते हैं N into N minus three by two. अब ध्यान से देखिए, आपको दिया गया कि इसका इंटीरियर एंगल एक सौ अट्ठाईस चार बटे सात है, यानी इसकी वैल्यू दी गई है एक सौ सत्ताईस, एक सौ अट्ठाईस, चार बटे सात। आपको पता है एक सौ अट्ठाईस चार बटे सात कितना हो जाएगा, नौ सौ बटे सात, यानी ये लिखा है N minus two by N into one eighty बराबर नौ सौ बटे सात, नौ सौ बटे सात, एक सौ अस्सी से एक अट्ठा पाँच, यानी N minus two upon N बराबर पाँच बटे सात, यानी एन बराबर सात हो गया। अब एन बराबर सात हो गया, यानी भुजाओं की संख्या सात आ गई। आपको डायगोनल निकाल लीजिए, नंबर ऑफ डायगोनल्स कितने हो जाएंगे, सात इंटू सात माइनस तीन, चार बटे दो, अट्ठाईस बटे दो कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। यानी इसके नंबर ऑफ डायगोनल्स आ गए चौदह, साइड है सात, तो सम कितना हो जाएगा, चौदह सात इक्कीस। समझ आ गया। यहाँ से तीन फार्मूले हमें पढ़ने थे, कौन कौन सा, इंटीरियर एंगल की वैल्यू क्या होगी, N minus two upon N into one eighty. Exterior angle क्या होता है रेगुलर पॉलीगॉन के लिए, थ्री सिक्सटी बाई एन। अगर मैं बात करूँ इंटीरियर प्लस एक्सटीरियर कितना होता है, ये होता है वन एट्टी, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ नंबर ऑफ डायगोनल्स क्या होता है किसी रेगुलर पॉलीगॉन जिसमें साइड्स की संख्या एन हो, N into N minus three by two. ये प्रश्न CPO में भी आया, cgl प्री और cgl mains दोनों में आया। कहा गया the value of this one. अब देखो आपको दिख रहा होगा कि A cube plus B cube upon A square minus ये लिखा हुआ है ए बी, ठीक है। पच्चीस पॉइंट तीन में चौबीस दशमलव सात से गुणा करोगे तो यही आएगा। नहीं आपका लिखा हुआ ऊपर A cube plus B cube divided by A square minus A B plus B square, जो कि होता है कितना, A cube plus B cube क्या होता है, A plus B into A square minus A B plus B square ये होता है। और इसमें डिवाइड भी किसी किससे करना है, A square minus A B plus B square से। तो बचेगा क्या, ये पूरा पूरा कट जाएगा, यानी ए प्लस बी बचेगा। ए की वैल्यू कितनी है दो सौ तिरपन, बी की वैल्यू कितनी है दो सौ सैंतालीस। लेकिन आपको ध्यान क्या देना है, पहले मैं फार्मूले पे आ रहा हूँ। देखो आप अगर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे नीचे पॉइंट थ्री पॉइंट थ्री लिखा हुआ है, यानी अगर मैं किससे गुणा कर दूं, सौ से गुणा कर दूं, सौ से गुणा करने के बाद ये क्या बचेगा, सौ से गुणा करने के बाद ये ऊपर तो दो सौ तिरपन का क्यूब बचेगा, प्लस दो सौ सैंतालीस का क्यूब बचेगा, नीचे पॉइंट हट जाएगा सबका, ये पच्चीस तीन गुणे पच्चीस तीन यानी दो सौ तिरपन गुणे दो सौ तिरपन माइनस छः सौ चौबीस इक्यानवे प्लस दो सौ सैंतालीस गुणे दो सौ सैंतालीस, यही बचेगा। यानी अब आपका बनेगा A cube plus B cube upon A square minus A B plus B square, यानी ये बचेगा hundred into A plus B यानी दो सौ तिरपन प्लस दो सौ सैंतालीस हो जाएगा पाँच सौ, ये हंड्रेड गुणे पाँच सौ तो हो जाएगा पाँच के बाद चार जीरो यानी पाँच गुणे दस, पाँच के पावर, यहाँ से आप पाँच गुणे दस के पावर चार लिख सकते हैं, पचास गुणे दस के पावर तीन लिख सकते हैं। और पचास गुणे दस के पावर तीन को दिया गया है पचास गुणे दस के पावर के, यहाँ से के की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी, के की वैल्यू तीन हो जाएगी, के की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। समझ आ गया। अगले प्रश्न पे आते हैं, के की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी, राइट। ये प्रश्न देखिएगा, अच्छा प्रश्न, बस इसमें डिस्क्रिपेंसी थी यानी गलत था ये क्वेश्चन, लेकिन मैंने डिटो उठा लिया क्योंकि आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन मिल जाएंगे और टाइम वेस्ट नहीं करना है। देखो कहा गया त्रिभुज एबीसी में डी एक पॉइंट डी बी सी पे इस प्रकार से कि ए डी सी बराबर बी ए सी, ध्यान से देखिएगा। अगर मैं बात करूँ ये ए बिंदु है, ये बी बिंदु है, ये सी बिंदु है, तो डी यहाँ पे कोई ऐसा बिंदु ऐसा है कि ए डी सी जो कोण है वो बी ए सी के बराबर है। कहने का मतलब बी ए सी कोण अगर थीटा है तो ये कोण भी थीटा दिया गया। अब ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल ए डी सी को देखिए, ट्रायंगल ए बी सी में कोण ए थीटा है, ऐसे ट्रायंगल ए डी सी में कोण डी थीटा है। अगर मैं बात करूँ ट्रायंगल ए बी सी में कोण सी की वैल्यू सी है, ऐसे ट्रायंगल ए डी सी में बात करूँ ट्रायंगल कोण सी की वैल्यू सी है। तो अगर किसी भी दो ट्रायंगल में दो एंगल समान हो तो तीसरा अपने आप इक्वल हो जाएगा। यानी अगर दो ट्रायंगल्स के तीनों एंगल इक्वल हो जाएं तो आप कहेंगे कि ये कैसा है, ये सिमिलर ट्रायंगल है। यानी कौन कौन सा ट्रायंगल सिमिलर हुआ, triangle A B C similar हो जाएगा triangle D C sorry D A C, D A C के, ठीक है। तो सी सी बराबर है, ए डी बराबर है और बी ए बराबर है। देखिए बी ए कौन से ट्रायंगल का, इसका बी और इसका ए, ठीक है, समझ लो। यानी triangle A B C, A B C किसके बराबर हो जाएगा, ट्रायंगल डी, क्योंकि ट्रायंगल डी ट्रायंगल ए के बराबर है, ए बी सी के ए के बराबर है, ट्रायंगल ए इसका ये वाला, ये ट्रायंगल बी के बराबर है और ट्रायंगल सी दोनों में इक्वल है। अब अगर ये दोनों सिमिलर हो गए तो आप कह सकते हैं A B by A D बराबर B C by A C बराबर A C by C D, कह सकते हो। अब आप यहाँ से देख लीजिएगा आपको कौन कौन सी वैल्यू दी गई है, ए सी और बी सी दिया गया है, यानी ये दोनों दिया गया। आपको निकालना क्या है, सी डी। अब आपको अगर ए सी दिया गया होता तभी तो सी डी निकल के आता, अगर इन दोनों रेशियो को लेते तो आपका सी डी कब निकल के आता, जब ए सी दिया गया होता। ए सी दिया नहीं गया है इसी वजह से कमी है। अब ए सी की अगर वैल्यू कुछ दे दी जाती तो आपका आंसर निकल आता। कहने का मतलब बस कॉन्सेप्ट ये समझाना था, यानी अगर बी सी बाई ए सी की मैं वैल्यू रखूँ, मान लो आपको ये चीज़ें दी गई होती और ए सी की वैल्यू दी गई होती और आपको निकालना था, तो ये दोनों रिलेशन पे आ जाते हैं। यानी बी सी, बी सी आठ दिया गया था बटे ए सी की वैल्यू बारह दी गई थी बराबर ए सी, ए सी हमें नहीं पता, ए सी कुछ दिया गया होगा और बटे सी डी हमें निकालना है, ठीक है। यानी अब अगर हम इसको माने कि ये बराबर मान लो आपको दे दिया गया था सोलह, ए सी बराबर सोलह दे दिया जाता मान लो, तो आपसे सी डी अगर निकालने कहा जाता तो आप कहते हैं आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, यानी सी डी बराबर बारह गुणे दो यानी कि चौबीस हो जाता, ठीक है। इस प्रकार से समझ आ गया। तो आपको बस ये समझाना था कि सिमिलरिटी कैसे लगानी है।
अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया pipes A B and C can fill a tank thirty hours, forty hours and sixty hours. ये प्रश्न अब समझाने की जरूरत नहीं है। ए तीस घंटे में, बी चालीस घंटे में और सी साठ घंटे में भर सकते हैं। अगर ए बी सी को सात बजे, ए सात बजे, बी आठ बजे और ये दस बजे खोला जाता है, ठीक है। तो कहा गया कितने बजे भर जाएगी। अब देखो अगर तीस चालीस साठ का एलसीएम ले तो आपका कितना हो जाएगा, तीस चालीस का एक सौ बीस, एक सौ बीस और साठ का एक सौ बीस, ये भी हो जाएगा। नहीं, एक सौ बीस लीटर अगर पानी आता है तो ए एक घंटे में चार लीटर, बी एक घंटे में तीन लीटर और सी एक घंटे में दो लीटर भरता है, चार तीन और दो लीटर भरता है, ठीक है। अब देखिएगा अगर मैं दस बजे की बात करूँ, दस बजे की अगर मैं बात करूँ तो देखिएगा दस बजे तक ए कितने घंटे कार्य कर चुका है, अगर ए की बात करूँ तो ए कितने घंटे कार्य कर चुका है, तीन घंटे। तो एक घंटे में अगर चार लीटर भरता है तो तीन घंटे में अट्ठाईस लीटर ये भर चुका होगा, प्लस सॉरी तीन घंटे में चार तिया बारह लीटर, चार तिया बारह लीटर ये भर चुका होगा, ठीक है। अच्छा दस बजे तक आपके ये भाई आठ बजे खुले हैं बी वाले, तो दो घंटे में कितना भर चुके होंगे, एक घंटे में तीन तो दो घंटे में छः, यानी अट्ठारह दोनों लोग मिलके भर चुके हैं। अभी बचा कितना, एक सौ दो लीटर। भरना किसने है, तीनों लोगों को मिलके। तीनों लोग अगर एक साथ कार्य करेंगे तो चार तीन सात दो नौ लीटर एक घंटे में भरेंगे, तो एक सौ दो लीटर भरने में कितना समय लगेगा, एक सौ दो बटे नौ, या हम कह सकते हैं चौंतीस बटे तीन घंटे, चौंतीस बटे तीन घंटे, या हम कह सकते हैं ग्यारह सही एक बटे तीन घंटे, या हम कह सकते हैं ग्यारह घंटे बीस मिनट बाद भर पाएंगे। ग्यारह घंटे बीस मिनट बाद। आप कह रहे हैं कि दस बजे के ग्यारह घंटे बीस मिनट बाद, क्योंकि हमने दस बजे के बाद कैलकुलेट किया, दस बजे के ग्यारह घंटे बीस मिनट बाद, अगर दस बजे के दस घंटे, दस बजे के बारह घंटे बाद पूछा जाता तो दस बज जाते, लेकिन उससे चालीस मिनट पहले यानी कि आपका नौ बज के बीस मिनट पे आपकी टंकी भर जाएगी। नौ बज के बीस मिनट पे, दस बजे के ग्यारह घंटे बीस मिनट, तो दस से ग्यारह यानी इक्कीस, नौ बज जाएंगे और बीस मिनट हो जाएंगे, नौ बज के बीस पी एम पे, ये ए एम था तो ये पी एम हो जाएगा, यानी कि नौ बज के बीस पी एम पे हमारी टंकी भर जाएगी। कहा गया अगर रेडियस एक राइट सर्कुलर सिलेंडर की डिक्रीज की जाए बीस परसेंट से, हाइट चालीस परसेंट इंक्रीज किया जाए तो इसका वॉल्यूम में क्या चेंज पड़ेगा। देखो अगर हम रेडियस की बात करें, रेडियस मान लो दस थी तो अभी रेडियस कितनी हो गई, आर डैश कितनी हो गई, बीस परसेंट कम कर दिया आठ हो गई, ठीक है। कहा गया हाइट को चालीस परसेंट बढ़ा दिया जाता है, हम हाइट मान ले रहे हैं दस थी तो अभी हाइट कितनी हो गई, एच डैश कितनी हो गई, चौदह चौदह हो गई, ठीक है। हमने क्या किया, रेडियस को घटा दिया है और हाइट को बढ़ा दिया है, राइट, ठीक है। अब आपसे पूछा गया कि परसेंटेज चेंज क्या होगा वॉल्यूम में, तो वॉल्यूम आपका क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, यानी पहले कितना रहा होगा, एक हज़ार पाई रहा होगा, अभी कितना हो गया, चौंसठ गुणे चौदह, चौंसठ गुणे चौदह, चौदह चौको छप्पन, चौदह छक चौरासी और पाँच नवासी, यानी आठ सौ छियानवे पाई। यानी पहले था एक हज़ार पाई, अभी हो गया आठ सौ छियानवे पाई, यानी कमी कितने की हुई, एक सौ चार पाई की। एक सौ चार पाई एक हज़ार का कितना परसेंट है, दस दशमलव चार परसेंट क्या हुई है, कमी, यानी दस दशमलव चार परसेंट का डिक्रीज हो गया। समझ आ गया। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया the ratios of copper to zinc in alloys A and B is three to four and five is to nine. देखिएगा एलॉय ए की बात की गई है और एलॉय बी की बात की गई है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ जिंक, यहाँ पे लिखा हुआ कॉपर।
रेशियो लिखिएगा, यहाँ पे ए में है तीन अनुपात चार, ठीक है, कॉपर और जिंक का है, सॉरी कॉपर और जिंक का तीन अनुपात चार है, यानी हम कह सकते हैं कॉपर तीन है और जिंक चार है ए में। अच्छा, दूसरे में कहा गया कॉपर और जिंक का अनुपात पाँच अनुपात नौ है, यानी कॉपर पाँच है तो जिंक नौ है, ठीक है। अब कहा गया कि ए और बी को दो अनुपात तीन के अनुपात में मिलाया जाता है और इनको मतलब मिलाने के बाद एक एलॉय सी बनाया जाता है। तो आपसे कहा गया कि कॉपर और जिंक का रेशियो क्या होगा सी में। देखिएगा सही से लिख लूँ, ए में कॉपर और जिंक का रेशियो कितना है तीन अनुपात चार, बी में कितना है पाँच अनुपात नौ, ठीक है। देखिएगा आप मिलाने से पहले इनको बराबर कर लो, इसकी मात्रा तीन चार सात, इसकी मात्रा चौदह, तो दो से गुणा कर लो इसमें, यानी इस यहाँ पे कितना हो जाएगा छः अनुपात आठ, यानी छः अनुपात आठ हो गया, और ये पाँच अनुपात नौ है। अब कहा गया कि इनको दो अनुपात तीन के अनुपात में मिलाया जाता है, दो अनुपात तीन के अनुपात में मिलाया जाता है, यानी इसका दो हिस्सा लिया जाता है, इसका तीन हिस्सा लिया जाता है। अगर हम कॉपर की बात करें, ठीक है, कॉपर की बात करें अगर, तो कॉपर पहले में छः है, इसका दो गुना यानी कि बारह हो जाएगा, प्लस कॉपर दूसरे में पाँच है, इसका तीन गुना पंद्रह हो जाएगा, यानी टोटल कॉपर इतना हो गया। जिंक की बात करें आठ दूनी सोलह प्लस नौ तिया सत्ताईस, यानी सत्ताईस बटे तैंतालीस आपका आंसर हो जाएगा। ये जो मिक्सचर मिल रहा है उसमें हमारा कॉपर और जिंक का रेशियो क्या होगा सत्ताईस अनुपात तैंतालीस। समझ आ गया? आपको सबसे पहले मात्रा बराबर करनी है, फिर गुणा करके आपको ऐसे सॉल्व करना है। ये आपका कॉपर हो जाएगा, जिंक हो जाएगा, ये कॉपर ये जिंक हो जाएगा। समझ आ गया? अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया the graph of equation x minus seven y is equal to minus forty two intersects the y axis at P M N and the graph of six x plus y minus fifteen is equal to zero intersects the x axis at Q P Q. Then what is the value of M N plus P Q, M plus N plus P plus Q. देखिएगा अगर x minus seven y intersect करता है वाई एक्सिस को, वाई एक्सिस मतलब होता है एक्स बराबर जीरो, यानी एक्स एक्सिस वाई एक्सिस का इक्वेशन होता है एक्स बराबर जीरो। तो आपका इन दोनों का एक इंटरसेक्शन निकालना है, तो इसमें एक्स बराबर जीरो पुट कर दो, एक्स बराबर जीरो पुट करोगे तो minus seven y is equal to कितना मिल जाएगा माइनस बयालीस, यानी वाई बराबर छः। अब वाई बराबर छः आ गया तो इसका मतलब यहाँ इस, इस रेखा का और वाई एक्सिस का इंटरसेक्शन क्या हो जाएगा, एक्स बराबर आपने पुट किया था जीरो, वाई बराबर सिक्स आ गया, यानी कि आपका एम एन जो पी दिया गया था उसका कोऑर्डिनेट आ गया जीरो सिक्स, यानी एम बराबर जीरो एन बराबर सिक्स। ऐसे दूसरे में एक्स एक्सिस के साथ एक्स एक्सिस का इक्वेशन होता है वाई बराबर जीरो, तो वाई बराबर जीरो पुट करोगे सिक्स एक्स बराबर पंद्रह, यानी एक्स बराबर टू पॉइंट फाइव, तो इसका हो जाएगा एक्स बराबर टू पॉइंट फाइव वाई बराबर जीरो, तो यानी पॉइंट क्यू का निर्देशांक हो जाएगा two point five x axis y पे जीरो, जो कि दिया गया है पी क्यू, यानी आपका क्यू का वैल्यू पता चल गया, पी की वैल्यू। अब आपसे कहा गया M plus N plus P plus Q, यानी जीरो प्लस सिक्स प्लस ढाई प्लस जीरो, यानी छः और ढाई कितना हो गया साढ़े आठ, साढ़े आठ कितना होता है सत्रह बटे दो, तो आपका आंसर कितना हो गया सत्रह बटे दो, ठीक है। अगले प्रश्न पे आते हैं। कहा गया if A is twenty eight percent more than B and C is twenty five percent less than sum of A and B. ध्यान से देखिएगा, अच्छा प्रश्न है। ए बी और सी की बात की गई है। कहा गया कि जो ए है वो twenty eight percent more than है बी से, यानी इससे twenty eight percent more than है, यानी कि ये एक सौ अट्ठाईस होगा, राइट। अब कहा गया कि सी जो है वो पच्चीस परसेंट कम है ए और बी के योग से, ए और बी का योग कितना हो गया दो सौ अट्ठाईस, उससे पच्चीस परसेंट कम यानी दो सौ अट्ठाईस का तीन बटे चार, यानी ये है दो सौ अट्ठाईस का तीन बटे चार, यानी चार से काटेंगे तो चार पंचे सत्तावन गुणे तीन, सत्तावन गुणे तीन कितना हो जाएगा एक सौ इकहत्तर। सी कितना है एक सौ इकहत्तर। तो आपसे कहा गया then by what percent will C be more than A, C A से कितना परसेंट ज़्यादा होगा यही पूछा गया। ए कितना है एक सौ अट्ठाईस, सी कितना है एक सौ इकहत्तर, कितना ज़्यादा है, घटाओगे तो आपका तैंतालीस आ जाएगा, यानी आपका तैंतालीस ज़्यादा है एक सौ अट्ठाईस पे, तो परसेंटेज निकालने जाओगे सौ से गुणा करोगे चार से पच्चीस, चार से बत्तीस हो जाएगा, यानी तैंतालीस गुणे पच्चीस बटे बत्तीस, पच्चीस से गुणा करोगे एक हज़ार पचहत्तर हो जाएगा, और बत्तीस से डिवाइड करना है तो बत्तीस तिया छियानवे हो जाएगा, और ये ग्यारह एक सौ पंद्रह हो जाएगा, बत्तीस तिया छियानवे बचेगा, और ये चार उन्नीस हो जाएगा, और ये लगभग छः के आसपास आ जाएगा, तैंतीस दशमलव छः आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, कहा गया ये man sells his goods at a certain price, twenty percent of which is his profit. If the price at which he buys the goods increases by ten percent and he sells them at an eight percent higher price, what will be profit percentage? ध्यान से देखिएगा, हम मान लेते वो सौ का खरीदता है, पहले एक सौ बीस का बेचता है, वो सी पी है और ये सेलिंग प्राइस है, बीस परसेंट प्रॉफिट के साथ बेचता है, ये कहा गया। कहा गया अगर वो कॉस्ट प्राइस जो है वो दस परसेंट बढ़ जाए, यानी एक सौ दस हो जाए, और कहा गया कि वो जितने में बेचता था उससे आठ परसेंट बढ़ा के बेचे, यानी एक सौ बीस से आठ परसेंट, एक सौ उनतीस रुपये साठ पैसे में बेचे, तो आपसे कहा गया प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा। एक सौ दस में खरीदा, एक सौ उनतीस रुपये साठ पैसे में बेचा, यानी कि उन्नीस रुपये साठ पैसे कमाया, यानी प्रॉफिट परसेंटेज उन्नीस दशमलव छः बटे ग्यारह गुणे दस, यानी एक सौ छियानवे बटे ग्यारह, तो ग्यारह इक्यानवे ग्यारह, ये लगभग अट्ठा, एक मिनट, हाँ ग्यारह इक्यानवे ग्यारह, और ये ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, यानी कि लगभग अट्ठारह परसेंट के आसपास आएगा। और यहाँ पे ऑप्शन में कोई अट्ठारह परसेंट नहीं दिया गया है, तो इसी वजह से मैंने यहाँ पे लिख दिया सम एरर है, यानी कि इसका आंसर गलत था, बाकी क्वेश्चन यही आया हुआ था, ऑप्शन भी यही दिए गए थे और इस क्वेश्चन में कुछ गलत थी। ठीक है, तो ये ssc का पूछा गया प्रश्न है, इस वजह से आपको परेशान नहीं होना है। कई बार आपको ये मान के चलना है, ये क्वेश्चन मैंने इस वजह से उठा लिया कि आपको ये मान के चलना है कि कई बार आप ही सही होते हैं, ssc गलत होती है, तो यहाँ पे आपका टाइम किल नहीं होगा, यानी टाइम किल होने से बचा सकते हैं, राइट। ऐसे प्रश्न मैंने कितने करवाए हैं, कहा गया average of thirty three number is seventy four, अगर थर्टी थ्री का एवरेज सेवेंटी फोर है तो सम कितना हो जाएगा, thirty thirty three into seventy four, तो थर्टी थ्री फोर जा तैंतीस चौको एक सौ बत्तीस, हासिल आएगी तेरह, तैंतीस सत्ते दो सौ इकतीस, ठीक है, तो ये दो सौ इकतीस और तीन दो सौ चौंतीस, ये दो सौ चौवालीस हो जाएगा, यानी चौबीस सौ बयालीस आपका गुणनफल आ गया। ठीक है, यानी तैंतीस संख्याओं का योग आ गया। एक मिनट मैं फिर से लिख रहा हूँ, सम ऑफ तैंतीस संख्याएं, ये कितना हो गया चौबीस सौ बयालीस। ठीक है, अगर पहली सत्रह का एवरेज इतना है तो पहली सत्रह का सम ऑफ फर्स्ट सेवनटीन कितना हो जाएगा, सत्रह गुणे बहत्तर दशमलव आठ, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, हासिल आएंगे तेरह, सत्रह दूना चौंतीस और तेरह सैंतालीस, सत्रह दूना चौंतीस और तेरह सैंतालीस, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, चार एक सौ तेईस। ठीक है, अगर लास्ट सत्रह की बात करें, लास्ट सत्रह का एवरेज दिया गया सतहत्तर दशमलव दो, गुणा कर लेना तो सत्रह दूना चौंतीस, हासिल आएंगे तीन, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस और तीन एक सौ बाईस, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस और बारह एक सौ इकतीस।
अच्छा अब देखिएगा, मैंने बताया कि अगर एक सौ, हाँ ठीक है, अब मैंने आपको बताया कि अगर तैंतीस का सम लेना है तो आप कहेंगे अगर पहली सत्रह लास्ट सत्रह जोड़ोगे तो इसमें सत्रहवीं संख्या दो बार आ जाएगी, यानी हम कह सकते हैं अगर सम ऑफ फर्स्ट सत्रह प्लस सम ऑफ लास्ट सत्रह जोड़ें तो ये सम ऑफ तैंतीस संख्या मिलेगी और प्लस सेवनटीन्थ नंबर मिलेगा। जोड़िए तो हो जाएगा छः चार दस, सात दो नौ एक दस, तीन एक चार एक पाँच, ठीक है, और ये हो गया दो तीन पाँच यानी पच्चीस सौ पचास बराबर हो गया चौबीस सौ बयालीस और प्लस सत्रहवीं संख्या, यानी सत्रहवीं संख्या बराबर हो जाएगी पच्चीस सौ पचास माइनस चौबीस सौ बयालीस यानी एक सौ आठ हो जाएगी। सत्रहवीं संख्या कितनी होगी, एक सौ आठ। अब इसमें से कहा गया सत्रहवीं संख्या अगर निकाल दिया जाए यानी एक सौ आठ घटा दिया जाए तो बचेगा तेईस सौ चौंतीस, और संख्याएं अब कितनी बचेंगी, टोटल तैंतीस थी अब बत्तीस बची। तो एवरेज पूछा गया है, न्यू एवरेज क्या होगा, तो आप चार से काट दी, दो से काटिएगा, दो से सोलह आएगा, दो से काटेंगे ग्यारह आ जाएगा, ये एक सौ सोलह हो जाएगा, एक सौ सड़सठ, सोलह से काटेंगे सोलह सत्ते एक सौ बारह और सोलह तीन अड़तालीस, तिहत्तर के आसपास आएगा, यानी बहत्तर दशमलव नौ आपका नया एवरेज हो जाएगा। अगला प्रश्न कहा गया five years ago the ratio of ages of A and B was four is to five. कहा गया कि पाँच साल बाद पहले ए और बी की जो आयु का अनुपात था वो कितना था, चार अनुपात पाँच, यानी ये चार एक्स रहे होंगे, ये पाँच एक्स रहे होंगे। आप पाँच साल पहले इतना था तो अभी चार एक्स प्लस पाँच के ये हो गए होंगे, पाँच एक्स प्लस पाँच के ये हो गए होंगे, ठीक है। कहा गया फाइव ईयर्स हैंस यानी आज के पाँच साल बाद उनकी आयु का जो अनुपात होगा वो छः अनुपात सात होगा। पाँच साल बाद ये कितने के हो जाएंगे, फोर एक्स प्लस टेन के हो जाएंगे और ये पाँच एक्स प्लस दस के हो जाएंगे, ठीक है। अच्छा, कहा गया ये अनुपात छः अनुपात सात हो जाएगा, छः अनुपात सात हो जाएगा। तो कहा गया अगर सी वर्तमान में बी से दस साल छोटा है तो आपसे कहा गया कि रेशियो ए और सी के एज का क्या होगा। तो पहले ए और बी की एज निकाल लो, तो क्रॉस मल्टीप्लाई सात चौको अट्ठाईस, छः पंचे तीस यानी टू एक्स इजुकल टू सत्तर माइनस साठ यानी कि दस, यानी एक्स बराबर पाँच। तो आपको पता चल गया कि बी की आयु कितनी है, पच्चीस पच्चीस दस पैंतीस, और सॉरी इसकी वर्तमान आयु कितनी है, पचपन पच्चीस पाँच तीस, और ए की वर्तमान आयु कितनी है, चार पंचे बीस पाँच पच्चीस, ठीक है। तो आपसे कहा गया अगर सी दस साल छोटा है बी से, सी दस साल छोटा है बी से, यानी कि सी कितना हो जाएगा तीस माइनस दस यानी कि बीस। सी दस साल छोटा है बी से, बी तीस साल का है तो सी बीस साल का। तो कहा गया ratio, ratio of present ages of A and B, A की प्रेजेंट एज है पच्चीस, बी की है बीस, अनुपात निकालना है पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच चौको बीस, आपका अनुपात पाँच अनुपात चार हो जाएगा, राइट। ऐसे भी कर सकते हैं। अदरवाइज आपने देखा था कि पहले अनुपात था चार अनुपात पाँच, कितने साल पहले, पाँच साल पहले, ठीक है। अच्छा, आज के पाँच साल बाद यानी कि दस साल बाद की, इससे दस साल बाद की बात की जा रही है, या ऐसे देखो पाँच साल पहले की बात की गई है, पाँच साल बाद की बात की जा रही है, पाँच साल बाद इनकी आयु का अनुपात छः अनुपात सात हो जाएगा। देखिएगा अगर हम बात करें तो समय में डिफरेंस आया दस ईयर्स का और रेशियो में डिफरेंस आ रहा है दो साल का, यानी दो अनु रेशियो का डिफरेंस बराबर दस साल के है, यानी एक रेशियो बराबर पाँच साल, यानी कि वर्तमान आयु अगर निकालना है तो पाँच साल पहले अगर एक रेशियो पाँच साल है तो चार रेशियो बीस और ये पच्चीस, यानी कि पाँच साल पहले अगर ये बीस और पच्चीस के रहे होंगे तो अभी पच्चीस और तीस के होंगे। और आपसे कहा गया बी जो है वो सी सॉरी सी जो है वो बी यानी तीस से दस कम है यानी बीस है, तो आपको इसका पच्चीस और बीस का अनुपात निकालना है, पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच चौको बीस, ऐसे भी कर सकते हैं, ये ट्रिक है। अगला प्रश्न देखिए, अगर sine seventy eight plus x minus cos twelve minus x plus tan square seventy minus cos x square twenty divided by this one आपसे पूछा गया क्या होगा। क्योंकि यहाँ पे दो तीन फार्मूले यूज होने वाले हैं। आपको पता होगा साइन मैं बता भी चुका हूँ किसी एक्सपेक्टेड सेट में ही, साइन ए बराबर कॉस भी होता है अगर ए और बी नाइन्टी डिग्री हो, ठीक है। दूसरा चीज़ cosec square theta minus cot square theta बराबर एक होता है, एक फार्मूला ये भी जान लीजिए। और तीसरा फार्मूला जो आपको यहाँ जानना है कि sine A cos B cos A sine B होता है साइन ए प्लस बी। तो बस आपको इसी पे ध्यान देना है। आपको पता है sine seventy eight plus x cos twelve minus seventy eight plus x और ट्वेल्व माइनस एक्स जोड़ोगे तो नाइन्टी आ जाएगा, यानी sine seventy eight plus x को हम कॉस ट्वेल्व माइनस एक्स लिख सकते हैं, यानी ये दोनों कट गए। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे टेन स्क्वायर सेवेंटी को, तो टेन स्क्वायर सेवेंटी को हम लिख सकते हैं टेन नाइन्टी माइनस ट्वेंटी का होल स्क्वायर, और टेन नाइन्टी माइनस थीटा होता है कॉट थीटा, यानी हो गया कॉसेक स्क्वायर ट्वेंटी, ओ सॉरी कॉट स्क्वायर। देखो टेन नाइन्टी माइनस ट्वेंटी का होल स्क्वायर यानी कि ये हो जाएगा कॉट स्क्वायर ट्वेंटी, ये हो गया cot square twenty minus cosec square twenty. आपको पता है cosec square theta minus cot square theta अगर वन होता है तो cot square theta minus cosec square theta minus one हो जाएगा, यानी ऊपर आपका माइनस वन, नीचे sine A cos B cos A sine B, sine A plus B यानी साइन पच्चीस प्लस पैंसठ, साइन नाइन्टी, साइन नाइन्टी की वैल्यू वन यानी माइनस वन बाई वन आपका आंसर हो गया माइनस वन। तो आपको यहाँ पे तीन फार्मूले याद रखने थे, साइन ए बराबर कॉस बी अगर ए प्लस बी नब्बे अंश हो, cosec square theta minus cot square theta one basic identity है, sine A cos B plus cos A sine B sine A plus B होता है, अगर माइनस होता है तो यहाँ पे माइनस होता है, राइट। तो आपका माइनस वन आंसर हो गया। ये प्रश्न देखो, इस फार्मूले पे मैंने क्वेश्चन करवा भी रखा है। कहा गया side P Q and P R of triangle P Q R are produce to S and T. ये पी है, ये क्यू है, ये आर है, इन दोनों को बढ़ाया जाता है, इसको एस तक, इसको टी तक। कहा गया एस क्यू आर और टी आर क्यू के जो बाइसेक्टर हैं वो मिलते हैं यू पे, तो आपको बताना है कि अगर क्यू यू आर उन्यासी डिग्री हो तो आपसे कोण पी की वैल्यू पूछी गई है। आपको पता होगा कि कोण क्यू यू आर अगर बाइसेक्टर बाहर कहीं मिल रहे हैं तो ये होता है ninety minus A by two, ninety minus P by two, यहाँ पे पी कर लीजिएगा, ninety minus P by two यानी ninety minus opposite angle by two, यानी क्यू यू आर आपको दिया गया उन्यासी, ये बराबर हो गया ninety minus A by two या ninety minus A by two बराबर उन्यासी, यानी ए बाई टू बराबर ग्यारह, यानी ए बराबर हो गया बाईस, ए बराबर बाईस हो गया। समझ आ गया। अगले प्रश्न पे आते हैं तो आपको ये फार्मूला याद रखना है कि अगर एंगल बाइसेक्टर कहीं बाहरी बिंदु पे मिल रहे हैं तो वहाँ का एंगल बराबर हो जाएगा ninety minus opposite angle by two. अच्छा प्रश्न था, ये वाला भी पूछा गया था। कहा गया ए बी सी और डी बी सी दो ट्रायंगल हैं जो सेम बेस पे हैं, लेकिन बेस के अपोजिट साइड में ए और डी बिंदु है, इस प्रकार से ये बी सी तो बेस है इनका, लेकिन ये ए बी सी है, ये डी बी सी है, ठीक है। कहा गया ए डी और बी सी कहीं बिंदु पे काटते हैं, उसका नामकरण कर दिया गया ओ, ठीक है। आपसे कहा गया ए ओ बराबर ए है, ठीक है, डी ओ बराबर बी है, और कहा गया ए बी सी का एरिया एक्स है तो आपको इसका एरिया निकालना है ए बी सी का। आप मान लीजिए कि जो ये ए ओ है, ए ए डी है, वो बी सी पे परपेंडिकुलर है, बस इतना मानना है, उसके बाद ये क्वेश्चन किसी लायक नहीं बचेगा। अगर ये परपेंडिकुलर है तो ट्रायंगल ए बी सी की एरिया कितनी हो जाएगी, half into base B C into height. अगर परपेंडिकुलर है तो ए ओ इसकी हाइट हो जाएगी, यानी ए बराबर इसकी एरिया दी गई है एक्स, यानी हमारे यहाँ से बी सी बराबर हो गया टू एक्स बाई ए। अब यहाँ पे आपको बी सी डी की एरिया पूछी गई तो बी सी डी की एरिया कितनी हो जाएगी, बी सी डी की एरिया हो जाएगी, यहाँ पे काले कलर से करो, बी सी डी की एरिया हो जाएगी हाफ इंटू बेस कितना है, उसका भी बेस बी सी है, इंटू हाइट कितनी है बी है, यानी यहाँ से half into two x by A into B, two two cut गया, यानी बी एक्स बाई ए इसकी एरिया होगी, किसकी, बी सी डी की। बी सी डी की एरिया कितनी होगी, बी एक्स बाई ए, तो आपका करेक्ट ऑप्शन थर्ड वाला हो गया, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, क्या ट्रायंगल ए बी सी में ए बी बराबर ए सी है, डी एक पॉइंट बी सी पे इस प्रकार से बी डी बराबर पाँच, ए बी बराबर बारह, ए डी बराबर एट, तो आपसे सी डी की लंबाई पूछी गई। देखो इस प्रश्न में मैं नहीं करूँगा पूरा, ये आपको दे रहा हूँ, आप पे जिम्मेदारी, थोड़ा सा आप मेहनत कर लो, नहीं तो एग्जाम तक आप बोर हो जाओगे बैठे बैठे। देखो ये ए है, ये बी है और ये सी है, ठीक है। ए बी बराबर ए सी यानी कि ये, ये वाली भुजा इस भुजा के बराबर है। कहा गया डी एक पॉइंट बी सी पे इस प्रकार से है, देखो ये डी बिंदु है मान लेते हैं, ठीक है। बी डी बराबर पाँच है, बी डी बराबर पाँच है, ए बी बराबर बारह है, ए बी बराबर बारह है, और ए बी बराबर बारह तो ए सी भी बराबर बारह हो जाएगा, और ए डी बराबर आपको दिया गया आठ। तो आपसे कहा गया सी डी निकालना है, यानी सी डी की लंबाई निकालनी है। अब आप देख लीजिए सी डी को एक्स मान लीजिए। अब क्या करेंगे, देखो अगर मैं ट्रायंगल ए बी सी की एरिया की बात करूं, जो आप हीरो फार्मूला से निकाल सकते हैं, ये बराबर हो जाएगा ट्रायंगल ए बी डी की एरिया, जिसकी तीनों साइड्स पता है तो आप निकाल ही लोगे, plus triangle A D C की एरिया, इसमें भी तीनों साइड्स पता है निकाल लेना, जोड़ देना, एक्स की वैल्यू आ जाएगी, एक्स की जो वैल्यू आएगी वही आपका आंसर हो जाएगा। मैं बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करना चाहता, इस वजह से ये क्वेश्चन आपको छोड़ रहा हूँ। यानी ट्रायंगल ए बी सी की एरिया क्या करना है, ट्रायंगल ए बी सी की एरिया आपको पता है कि हीरोज फार्मूला से एरिया बराबर होती है अंडर रूट में semi perimeter S into S minus A into S minus B into S minus C, इसी फार्मूले से तीनों की एरिया निकालेंगे, जोड़ देंगे। ये कैलकुलेटिव प्रश्न है तो ये आपके एग्जाम में देखने को मिल जाएगा, लेकिन मैं टाइम ज़्यादा नहीं लूँगा, बस आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। आप वहाँ पे प्रैक्टिस अगर कैलकुलेशन अच्छी है तो आप आराम से वहाँ पे कर लोगे, प्रैक्टिस अगर करके कैलकुलेशन की स्पीड आपकी बढ़ी है तो। प्रश्न देखिए कहा गया what is the ratio of third proportion to zero point four and zero point eight to mean proportion between thirteen point five and zero point two four. देखो आपको थर्ड प्रोपोर्शन और मीन प्रोपोर्शन में अंतर पता होना चाहिए, तो ये आप आराम से कर लो। तो थर्ड प्रोपोर्शन मतलब होता है जितना इसमें इससे इसमें गुणा हुआ उतना इससे इसमें गुणा कर दो तो थर्ड प्रोपोर्शन आ जाएगा। बेसिक सी ट्रिक है। जीरो पॉइंट फोर में कितने से गुणा हुआ जीरो पॉइंट एट है टू से, तो जीरो पॉइंट एट में टू से गुणा कर दो तो वन पॉइंट सिक्स, यानी थर्ड प्रोपोर्शन हो गया वन पॉइंट सिक्स, या इसको लिख सकते हो आठ बटे पाँच।
अच्छा, मीन प्रोपोर्शन अगर ये ए हो ये बी हो तो mean proportion under root A B होता है, यानी अंडर रूट में थर्टीन पॉइंट फाइव को लिख सकते हैं सत्ताईस बटे दो और जीरो पॉइंट टू फोर को लिख सकते हैं चौबीस बटे सौ, यानी कि आप लिख सकते हैं छः बटे पच्चीस लिख सकते हैं। दो से कट जाएगा तीन, यानी हो जाएगा सत्ताईस या इक्यासी बटे पच्चीस, यानी नौ बटे पाँच, ये हो गया क्या मीन प्रोपोर्शन। अब आपको इसी का अनुपात निकालना था, यानी आठ बटे पाँच और नौ बटे पाँच का अनुपात निकालना था। आप कहेंगे अनुपात कितना हो जाएगा, पाँच पाँच कट जाएगा, यानी आठ अनुपात नौ आपका अनुपात हो जाएगा। अनुपात क्या हो जाएगा, आठ अनुपात नौ। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया, ठीक है। आपको जो पीडीएफ मिली है उसके लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट की लिंक दे दी गई है, आप उस पर क्लिक करके आप सीधे जैसे cgl mains 2019 का टॉपिक वाइज देखना चाहते हैं, CHSL 2019 टॉपिक वाइज देखना चाहते हैं, CPO 2020 का सॉल्व पेपर देखना चाहते हैं, cgl 19 का सॉल्व पेपर देखना चाहते हैं, ये सब देखना चाहते हो तो आप देख लीजिएगा। बाकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी कई सारी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी जो, जो आपको इस एग्जाम टाइम में करना चाहिए। बाकी कल मैंने एक वीडियो प्रोवाइड करी थी, आपने नहीं देखी होगी, तीन चार मिनट की वीडियो है, वो जाके आप देख लीजिएगा कि last ten days what to do what not to do, तो वो चीज़ें फॉलो करिएगा। बाकी आप लोगों को गुड लक, आप अच्छे से पढ़ते रहिए। सिलेक्शन देखो बड़ी चीज़ नहीं है, सिलेक्शन केवल और केवल एक चीज़ से आता है, वो होता है डिटर्मिनेशन, पेशेंस। तो आपको एग्ज़ाम में भी पेशेंस रखना है, यानी पेटे, पेशेंट रहना है, और आपको पेशेंट वाला वो नहीं, पेस्ट मतलब पे-, पेशेंस आपके अंदर होना चाहिए वो वाला, है ना। और एक चीज़ और, अ, ध्यान देनी है कि आपको सिली मिस्टेक्स नहीं करनी, और सिली मिस्टेक्स अगर आपके अंदर पेशेंस होगा तो नहीं करेंगे, वो कॉन्फिडेंस भी आपको बना के चलना है। इसी वजह से मैंने उस वीडियो में कुछ यूज़फुल चीज़ें बताई हैं, तो वो चीज़ें आप फॉलो करिएगा। बाकी चैनल पे नए होना सब्सक्राइब कर लेना, पचास हज़ार के हम बहुत करीब हैं, तो मुझे लगता है कि पचास हज़ार आप पहुँचा सकते हो आज ही, तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिए और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें। वीडियो पसंद।